प्लिस व्ल्कम् टू अलोफ यूललन्विथ मीठ वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूप चैनल लन्विथ मीठ मीमे दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए है और आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजेगा और अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक किजिए और मैंजम शेयर किजिएगा आज हम पढ़ने वाले इनीक्वैलिटी इनीक्वैलिटी अगर मैं बैंक के एक्जाम की बात करूं तो प्यो और गलर्क दोने एक्ज हाथ 9600 बने कर सकते हैं ठीक हैं बहुतीसेज तरह हो इसमें सांग घेंगी यह 1070 थैज हैं इसमें थ्ञाय का इह क्या है बरूबर पर श्मॉलक में चोटा बड़ा बर डाबर चोटा अच्वेटirm को ऐसक बना कि नहीं हो प्यों है एम्तोरद को सब्सक्रें भीषां सो नहीं इन दोनों से मिलाकर ये बना और इन दोनों को मिलाकर ये बना ठीक है इन पांस साइन से चैप्टर क्या हो जाएगा हमारा कम्प्रीट हो जाएगा बहुत इसी चैप्टर है तो चलिए मैं पहले आप लोग को बता देती हूं कि कोशिंस की सरीके के पूछे जाते हैं ठीक है सबसे पहले ऐसा एक स्टेट्मेंट लिखा रहेगा मतलब कथन कथन में ये ऐसा कुछ भी दे सकता ए बी सी डी ए मालो डी और ये बरूबर है ये पारिफिंद लिखा रहेगा ऐसा ऐसा ठीक है ऐसा पूछ भी लिखा रहेगा हम हिंस अन्यसकर को देखना है कि क्या यह इस स्टेट्मेंट के इकौर्डिंग жд बोचन हम चाहिंदी कर लोगर होता है कराफा छूर्टा हां इतना आगा उसे पहलु में इस रिए जब सकता है अज हम इस लिए मन उसा है किस्का कट है उसले एक है इतना थे दिया सब्क्राइब दिया रहेगा, मालो 2 conclusion दिये हुएं, ठीक है, पहला और दूसरा, अब क्या करेगा, वो नीचे option दिया रहेगा, आपको 5 option दिये रहेंगे, ठीक, ऐसे 5 option दिये रहेंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौता और पांचरा, अब उस पे लिखा रहेगा, only first follow, ठीक है, ऐसा लिखा रहेगा, मतलब क्या, केवल पहला वाला follow कर रहा है, conclusion दूसरा वाला नहीं कर रहा है, दूसरा option रहेगा, केवल दूसरा follow कर रहा है, मतलब पहला वाला follow कर रहा है, ठीक है, और तीसरा दिया रहता है, either or, ठीक है, ये दिया रहेगा, इस में क्या रहता है, दोनों statement गलत रहत के लाज मतलब नहीं पांच वाय तो पहलव है और अगले तोिक का और सीचे हैं मतलब यह तो समझ सभी अभी पास्चाही में तो हम इसे लगां देंगे ने सब्साइब आप देंगे समझा जाएगा ठीक है आइदर और और नाइदर नौर को हम एक एक्जाम्पल से समझेगे अब सबसे पहले हम पढ़ते हैं एक statement ले लिया मैंने मैं आप लोग को अभी से आप लोग की practice करवा देती हूं question से ठीक है कि किस तरीके के question आते हैं अब मैंने बोला इसमें आपको A से E जाना है ठीक है A से E क्या करना है जाना है हम क्या करेंगे A से B जाएंगे B से C जाएंगे C से D जाएंगे और D से E जाएंगे ठीक है और इसमें हमें Sain पता करना है A से E में, A बढ़ा है B से, B बढ़ा है C से, C बढ़ा है D से, D बढ़ा है E से, मतलब अभी बढ़ा होगा E से ठीक है, इतना निकला, greater greater ग्रेयटर का साइन है तो टो ग्रेटर आगिया āश्य क्या जाता है छोटा है यह इत्थि वत समझ में खुर् Pepsi ग्रेटर के साइन है तो और मैं तो अम इस में इधर से इधर गई हूं मैं 봤 अब मैं बस्मीकिंदम से मुझे इधर जाना है अब मैं क्या करूंगी इंग है अब मैं क्या करूँगी मैं सबसे पहले देख हुगी इस जाना मुझे बस आप लोग एक बात डिमांक में रखना ज हम लेव्ट साड़ से राइट से जाते हैं तो क्या रहता है सिंबॉल वही रहता है ठीक है greater है तो greater रहेगा equal है तो equal रहेगा smaller है तो smaller रहेगा ठीक है equal का अकेले में कोई भी मतलब नहीं होता है ठीक है इसकी कुछ value नहीं है इसकी value रहती है जब ये greater के साथ लग जाएगा जब यह स्मॉलर के सांत रह जाएगा ठीक है यह भी हम अभी question से पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा ठीक है इतनी बात आई समझ में जब भी हम left से राइट जाएंगे तो symbol अगर greater का है तो greater रहेगा smaller का है तो smaller रहेगा और क्या हो सकता है एसे जाना है ऊते हैं से मुझे जाना है यह से मुझे साइग़ा एक दो मैंने देखा greater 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 ठीक है तो आप जब मैं right से से लेफट सेट जाओगी तो मैं क्या करूंगी इसको सैंट को बढ़ड दूंगी मतलब greater रहेगए तो मुझे लिखना smaller रहे हो तो मुझे सी चनल है不錯 सक्कुन में कि अगले के च्रहुरां हमसी टोल के था रहता है तो मैं Consumer झाल की就到 गाला है पंसर जाएक सब्सक्राइंगा लगते हैं वलोंतो है पहaltresना से इस ऐलआ गए करते हैं रेना में अपना को सबसक्ẫn में बहुत ऑब अपण मातेश किसा सबसे ₩ है तो हम क्या करेंगी smaller कर देंगे ठीक है आंसर smaller में आएगा ठीक है क्योंकि answer smaller ही है न हमारा यह trick है ठीक है कि हम जब भी right hand set से क्या करते है left hand set जाते हैं इधर से जब मैं इधर जाओंगी तो अल्टा ले लूंगी साइन जो भी दिया रहे गरेया ले लूंगी सिए जो हम में और समझाने की तरफ दूसरा दी इस टिए है अब क्या हौत यह उए स्मॉलल स्दोम Rush to 6 अब मैंने भुला आपको जाना है इससी की तरफ एससी तो ए हम सीद्रे सीद्रे जा रह personnage बराबर का साहीन है तो क्या घा रगा बराबर आझा ठीक है मैंने भूल आपको एससी जाना है अब क्या करेंग?"या बराबर है मैंने बोला इसकी अकेले में कोई value नहीं है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसे नहीं लेंगे, अब क्या करेंगे, जब हम A से C तक का तो आगए, अब C से D जाना है, greater आ रहा है, D से E जा रहे हैं, तो भी greater आ रहा है, तो किसे लेंगे, greater जो common रहेगा, ठीक है, अब क्या करेंगे, अब ल सबक्राइब ड़ीर सफेटों आगी में तो यह जाओंगी तो बड़ीकुल है इन तिनों में कॉमान ज्यादा सबसे क्या है ग्रैटर रिक्वल है तो हम के से ले लेंगे ग्रैटर रिक्वल को ठीक है अब मैं बात करों जब ऐसे जाने जब हम बात करते हैं हमें जाना है A से फिए Tucson करेंगी में से जा रही हुंसा नहीं सिर्फ ऊव मैं किसमें साइन को लोगी सिर्फ रोला क्यों क्यों टर्थोकर से स्लिए अब क्या बात समझ आई इक्वल का अकेले में कोई वैल्यू नहीं है अगर A B C ऐसा दिया रहेगा तो हम इक्वल लेंगे पर अगर A B C में ये बरोबर है ये छोटा है A से C गई तो पहले वाले में क्या गया बरोबर और A से C गई तो दूसरे वाले में क्या जाएगा इसकी नहीं लेंगे हम सिर्फ इसकी लेंगी किती बात समझ हुआ इक्वल की अकेले में कोई वैल्यू नहीं होती है दूसरा अगर greater equal greater ह dépend है停 में किसे लेंगे डरव को स्मॉलर को ठीक है मतलब जो जादा रहता है जो कॉमन रहता है हम क्या करते हैं उसे रहते हैं इन दोनों में क्या इसमें स्मॉल ग्रैटर है इसमें ग्रैटर दोनों में है तो हमने ले लिए स्मॉलर ठीक है इसकी कोई वैल्यू नहीं है तो हमने ले लिए इसे ठीक है अब एक इक्वल का, sorry greater का और smaller का ठीक है, या फिर smaller रहे और greater रहे ठीक है, जब भी ऐसा opposition आजए तो हम उसका answer नहीं कर पाएंगे, वो हमेशा गलत हो जाता है, ठीक है, क्योंकि हम इसमें नहीं बता सकते हैं, ठीक है, कि छोटा होगा या क्या होगा, बड़ा होगा, तो हम क्या कर देत हम नहीं बता सकते हैं, अब यह ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, यह ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, यह ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, सब में क्या हो जाएगा, गलत बस मुझी greater और smaller एक सान नहीं चाहिए, ठीक है, इतनी बाते हैं समझ में, अभी क्या करते हैं, जैसे आप एक मैने क आप लोगों के लिए A B C D E A के है चोटा है वबरोबर है D B के B के है smaller equality C smaller D के D greater है E के ठीक है अब हम कैसे करेंगे मैंने बोला A से B जाओ A से B में यह लिग दिया तो क्या यह सही है तो मुझे अब मैं लिख दूगी ऐसे तो क्या ये सही है, A और B को देख के बताओ, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्यों गलत हो जाएगा, A, B, C, D, E, ठीक है, मैंने लिखा, ये, ये, ये और ये, ठीक है, A से B जाना है मुझे, अब मैंने बोला, A से B जाओ, A से B में मैंने ये conclusion लिख दे, ये तो मे जाओ, ये, एक में मैंने लिखा, ये, ठीक है, A से B बड़ा है क्या, तो हम देख रहे है, A चोटा हो बरोबर है, B के, तो क्या हो जाएगा मेरा, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि इसमें क्या बोल रहा है, जबकि है क्या एक्चुल में चोटा और बरोबर, ठीक है, अब बोल समझ में ये भी क्या हो गया गलत अब क्या करेंगे हम मैंने बोला एक है चोटा है बी से और एक है चोटा है और बरोबर है बी के चीक है अब एक है बी से चोटा बरोबर है तो खाली चोटा है क्या नहीं तो ये भी गलत अब मैंने बोला एक चोटा है और बरोबर है बी के तो अब क्या करते हम यह लिख लिख लिया मैंने ठीक कि यह हो गया हमारा अब मैंने बुला ए क्या है कि ए से जाना है हमें कि ए से जाना है हमें रव क्या यह ऐ आधर से जाना है कि ए ए से जब मुझे जाना है कि से झाना है यह दोनों यह दोनों ठीक है तो equal equal आ जाएगा equal यह यह आ जाएगा यह पर अब हम क्या कर रहे हैं हम इधर से जा रहे हैं ठीक है left से right जाते हैं जब तो normal रहता है जब हम वापिस पलड़ते हैं मूड के आते हैं मैं एक रस्ता गई तो आपस साइन सेम रहेंगे जब मैं उस रस्ते पर मुड जाओं जैंकी साइन क्या हो जाएंगी बदल जाओं ठीक है तो जिए मैं वापिस उसी रस्ते से आ रही हूँ तो अब यह smaller रिक्वल्ड होगे क्या हो जाएगा greater equal ठीक है क्या समझ में आया इससे जब हम left side से right side जाते हैं series जैसे normally चलती है तब तो normal sign रहेंगे जो sign रहेगा वही रहेगा ठीक है ऐसे से जाने में ठीक है left से right जाने में पर जब मैं right से left जाओंगे तो क्या रहेगा sign क्या जाएगा बदल जाएगा तो अभी मैं c से e जारी हूं तो क्या रहे है मेरा smaller equal मैंने देख लिए दोनों में common है smaller और equal थीक है smaller equal आ रहे है पर मैं क्या कर रहे हूं वापिस जारी हूं इस्मोलर का क्या हो एसे था हमें C से A जाना था मैंने देखा smaller equal है पर वापिस हम इस तरफ जा रहे हैं मूड की जा रहे हम हमारे रस्ते से तो हम क्या करेंगे sign बदल देंगे ठीक है अब एक और ले लेते हम मैंने लिखा A B C D E ठीक है ये लिखा ये लिखा ये लिखा ये लिखा और ये लिखा मैंने बोला आपको जाना है A C तो अब क्या लेंगे आप greater equal और greater दोनों मी common heh common response लिखा है by greater further smaller और smaller दोनों मी common sign कौन सा देखा है ?akon सा Alexandra smaller लिख लिख ली Smaller अब मैंने बोला C से A जाना है CT को म्हुंस क्या दिख रहा है smaller पर हम क्या करने आप वापिस रस्ते पे मूड़ है तो क्याले लेंगि greater ठीक है अब मैंने बोला आपको जाना smaller ठीक है और क्या हो सकता है से अब देखो अप सीरीज ब्रेक वाला पढ़ते हैं ठीक है यहां पी दिखते हैं मुझे सीरीज सिडिक है ब्रेक हो रही है एक यह साइन है और एक ब्रेक है ठीक है अब मैंने बोला मुझे जाना है ब सी details ठीक है B से D अब मैंने क्या देखा B से C गए तो आ गया C से D गए तो क्या गया greater अब ये दो साइं अपोजिट आ गए मतलब series क्या हो गई break हो गई यहां पे न ये आ सकता है यहां पे न ये आ सकता है कुछ भी हो सकता है हम ही पता नहीं तो हम क्या कर देंगे इसे डिरेट गलत ठीक है कुछ भी लिखा रहेगा यहां पे तो हम क्या कर देंगे उसे गलत मालो आपकी conclusion में लिखा हुआ है B से D मालो आपकी conclusion में लिखा हुआ है B छोटा है D से तो क्या हो जाएगा छोटा और बड़ा दोनों है तो क्या हो जाएगा गलत मालो लिखा हुआ भी बड़ा है डी से तो है क्या नहीं पता हमें तो हम क्या कर देंगे गलत वैसे ही लिखा रहेगा बी से डी का बी से डी greater equal गलत बी से डी smaller equal गलत B से D equal रहेगा फिर भी गलत ठीक है इत्ती बात आई ये तो थी हमारी basic बाते कल हम पढ़ेंगे कुछ questions पढ़ेंगे question में मैं आप लोगों को पहला दूसरा और पांचवा option का पढ़ाऊंगे ठीक है एक रहेगा हमारा पहला सही दूसरा गलत एक रहेगा दूसरा सही पहला सही एक मिनट एक दो तीन चार पांच रहेंगे हमारे इसमें पहला सही रहेगा दूसरा गलत दूसरे वाले में रहेगा पहला गलत दूसरा सही ठीक है ये खाली पहले वाले में पहला फॉलो कर रहा है दूसरे वारे में skip कर देंगे either और neither वाले को ठीक है या तो ये और ना तो ये ना तो वो इन लोग को हम क्या करेंगे अभी छोड़ देंगे ठीक है और पांच बार रहेगा both follow ठीक है ये हम कल पढ़ लेंगे उसके बाद अगले पार्ट में मैं आप लोग वो आइदर और नाइदर की concept बहुत अच्छे से clear कर दोंगी ठीक है तो session को यहाँ पर हम end up करते हैं till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye